तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे नए वीडियो में। कल के टी टेन में हमने अल्ट्रा क्लीन स्वीप किया, दो मैच टी टेन के कवर किया और दोनों में मेगा जीएल तक विन किया। एंड आज भी अगर आपको विन करना है तो इस वीडियो को एंड तक पूरा देखना एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर करना। आज साढ़े आठ बजे ये मैच होने वाला है एंड इस मैच में भी हम अल्ट्रा वाला क्लीन स्वीप करेंगे। क्यों? देखो भाई, सबसे पहले एक तरफ है केबी की टीम जो कि इस टूर्नामेंट की एक सबसे वीक टीम है एंड यूसीबी की टीम देखो स्ट्रॉन्ग टीम है, बट सामने एक और इससे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम से मैच हुआ था जिसकी वजह से हारी थी। लेकिन बैटिंग सेकंड करते टाइम भी ये 160 तक का स्कोर बना चुकी थी, उसने 200 तक का बनाया था। तो स्ट्रॉन्ग बहुत है, तो हम यूसीबी की टीम को फेवर करेंगे एंड केबी की टीम से प्लेयर को, कौन से प्लेयर को अवॉइड करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा, जिसके सिलेक्शन सबसे ज़्यादा हाई है। तो सबसे पहले तो आप मेरे Telegram Channel पर जुड़ जाओ, वहाँ पर ही आपको मिलेगा फाइनल टीम एंड अपडेट्स। तो चलिए शुरू करते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन से आर विनोद सबसे इम्पोर्टेंट प्लेयर है, लेकर चलो। इस इसके अलावा और कोई भी प्लेयर के बारे में सोचना भी मत। बैटिंग सेक्शन से बात करूँ तो देखो ए डेरापुरी खेले तो आंख बंद करके पिक करो, इसके अलावा और किसी को ट्राई करना मत। एंड देखो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लोग जे मुरेल को ले रहे हैं, बट आप इसको अवॉइड करके यहाँ से आप नीचे से एक ऐसा प्लेयर जिसको आपको बैटिंग से चांस मिल सकता है एंड थोड़े बहुत रन बनाकर दे सकता है, जिसका नाम है जय सयाकत। नाइन उन्नीस परसेंट सिलेक्शन है, कोई ट्राई नहीं कर रहा है। इम्पोर्टेंट रहेगा क्योंकि बैटिंग सेक्शन से सिर्फ एक प्लेयर को हमें लेना, बाकी ऑलराउंडर सेक्शन से हम बात करते हैं। देखो एम नवाज दो ओवर की बॉलिंग प्लस ओपनिंग में बैटिंग इंपॉर्टेंट है, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए सबसे बेहतरीन पिक रहेगा आज के मैच में। एस चौधरी की बात करूँ एंड देखो केबी की तरफ से सिर्फ दो प्लेयर ऐसे हैं जो इस टीम को अच्छी खासी बैटिंग से परफॉर्मेंस दे सकते हैं एंड विकेट निकाल सकते हैं। यहाँ से एक तरफ एस चौधरी और दूसरी तरफ है बी हंचला। ये सिर्फ दो प्लेयर ऐसे हैं जो कि केबी के सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट प्लेयर है। अगर ये दो नहीं खेलते तो भाई केबी की टीम एक तरफ हारेंगी और बहुत ही बुरी तरीके से हार सकती हैं। तो आप इन दोनों को तो आपको पिक करना ही पड़ेगा क्योंकि बॉलिंग प्लस बैटिंग से हमें पॉइंट दे सकते हैं। आज के मैच में बॉलिंग से ज़्यादा उम्मीद मत रखना, बट बैटिंग से हमें पॉइंट दे सकते हैं। कब? जब बैटिंग फर्स्ट करती है तब। बाकी M dash Fontaine bowling plus batting और डेथ ओवर में बॉलिंग करा सकता है, इंपॉर्टेंट रहेगा। एस चौधरी देखो वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है, अभी बता देता हूँ इम्पोर्टेंट नहीं है, आप रिस्क लेना अवॉइड करने का। जीएल मिनी जीएल इसमें तो आप सोचना भी मत कि इसको ट्राई करें। इसके अलावा के संयम को ट्राई कर सकते हो या फिर किसी और प्लेयर को, आर रकीबुल को ट्राई कर सकते हो एस चौधरी की जगह, बट ये प्लेयर फ्लॉप रहने के हाई चांसेस। लेकिन स्मॉल लीग में आप ट्राई करना क्योंकि सभी ओपोनेंट्स के होंगे, तो भाई अगर गलती से भी 20 से 30 पॉइंट दे देता है तो हम एक तरफा हार जाएंगे, क्योंकि एक एक पॉइंट का वैल्यू है। बॉलिंग सेक्शन देखो, जी अब्बास मस्ट भी के लेकर चलो, तेरह परसेंट सिलेक्शन है और डेथ ओवर में लास्ट में वो बॉलिंग कराई थी, आज भी एक ओवर डेथ में ला सकता है, विकेट निकालने का हाई चांसेस है, लेकर चलो। एमुल हसन इंपॉर्टेंट है, जे बाबू इंपॉर्टेंट है। देखो ए अलिफ एंड एस मसीह दोनों में से किसी एक को ट्राई करना। अभी के लिए एस मसीह जो कि हमें बैटिंग से हमें अच्छे खासे पॉइंट दे सकता है, बॉलिंग से उम्मीद मत रखना। कैप्टन आप आर विनोद को करना, सिर्फ पाँच परसेंट सिलेक्शन है, दो ओवर की बॉलिंग करा सकता है, अगर विकेट भी नहीं करता है तो आप इसको ज़रूर कैप्टन ट्राई करना। एंड वाइस कैप्टन के लिए ए नवाज, वाइस कैप्टन के लिए ए नवाज आप ज़रूर ट्राई करना, या फिर एस चौधरी, दोनों में से किसी एक को करना। एंड काफ़ी ज़्यादा लोग इस मैच में एस चौधरी को कैप्टन करके आएंगे, जो कि आज के मैच में हाई चांस है कि फ्लॉप रहे, बट हमें एक तरफा विन करना है। आज के इस मैच में हमें सबसे ज़्यादा हाई इन्वेस्टमेंट करने का मौका फिर कभी नहीं आएगा, क्योंकि एक कमज़ोर एंड एक स्ट्रॉन्ग टीम के बीच मैच है एंड किसी को नहीं पता कि मैच में क्या होगा। मैं आपको बता दिया क्या रहने वाला हमारा team and combination and prediction भी दी है कि क्या हो सकता है इस वाले मैच में, जिसके ज़रिए हम आराम से विन कर सकते हैं। एंड बैक टू बैक हर एक मैच में हम टी टेन के अल्ट्रा क्लीन स्वीप कर रहे हैं। अगर आप इस वीडियो के यहाँ तक आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक।